दोस्तों, blogging करने के लिए आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर हो तो ही आप blogging कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप एक स्मार्टफोन से भी blogging कर सकते हैं और महीने के हज़ारों रुपए इनकम जनरेट कर सकते हैं। इसलिए जिनके पास लैपटॉप या डेस्कटॉप नहीं है तो प्लीज़ बहाने बनाने बंद करो यार, एक्सक्यूज़ देना बंद करो कि आप लैपटॉप या डेस्कटॉप के बिना blogging नहीं कर सकते। आप स्मार्टफोन से भी blogging शुरू कर सकते हैं। जो लोग blogging शुरू कर चुके हैं वो कंप्लीट अपने blogging को स्मार्टफोन से ही मैनेज कर सकते हैं और आप मोबाइल से ही blogging करके अपना पहला लैपटॉप या डेस्कटॉप भी खरीद सकते हैं। तो आज की इस video में मैं आपको पांच ऐसे applications के बारे में बताने वाला हूं जिनका यूज़ करके आप blogging start भी कर सकते हैं या जो लोग blogging start कर चुके हैं वो कंप्लीट अपने ब्लॉग को mobile phone से, स्मार्टफोन से उन पांचों applications का यूज़ करके मैनेज भी कर सकते हैं। तो अब मैं ले चलता हूं आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पे, जहां पे हम गूगल प्ले में आपको बताएंगे कि वो कौन से पांचों applications आपको अपने mobile phone में इंस्टॉल करनी है जिससे कि आप blogging भी Start कर सकते हैं। और जो लोग blogging start कर चुके हैं, चाहे wordpress पे हो या blogger पे हो, वो अपना ब्लॉग मैनेज भी कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो हम चलेंगे गूगल प्ले स्टोर में और यहाँ से हम सर्च करेंगे wordpress. तो wordpress हमने पहले से ही इंस्टॉल करके रखा हुआ है। तो आप wordpress पे अगर अपनी Website को बनाए हैं, अपने ब्लॉग को बनाए हैं तो उसे मैनेज कर सकते हैं, या आप अपना नया ब्लॉग, नया Website यहाँ से क्रिएट भी कर सकते हैं। उसके लिए हम इसे ओपन करेंगे और आप यहाँ से अपने ब्लॉग को कम्प्लीटली मैनेज कर सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ अपनी ब्लॉग पोस्ट लिख सकते हैं, नए पेजेस क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपके पास मल्टीपल ब्लॉग है, मल्टीपल Website है, तो आप यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऐड न्यू के ऑप्शन पे जानी है। यहाँ आपको ऐड न्यू साइट का ऑप्शन मिल जाएगा। उस पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, क्रिएट wordpress साइट, जिससे कि आप फ्री में wordpress साइट क्रिएट कर सकते हैं wordpress के प्लेटफॉर्म पे, wordpress के Website पे, जिसमें आपको एक सब डोमेन मिलेगा। और अगर आप पहले से कोई Website क्रिएट किए हुए हैं या अपना ब्लॉग बनाए हुए हैं जो कि सेल्फ होस्टेड है, तो आप यहाँ ऐड सेल्फ होस्टेड पे क्लिक करके अपना Website ऐड कर सकते हैं और उसे मैनेज कर सकते हैं। या आप चाहते हैं कि अपना फर्स्ट ब्लॉग हम blogger पे क्रिएट करें तो आपको blogger इंस्टॉल कर लेनी है। इन दोनों में से कोई एक एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल कर लेनी है और उस पर आपको अपनी फर्स्ट ब्लॉग क्रिएट कर लेनी है। या अगर पहले से ब्लॉग क्रिएट किया हुआ है तो आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेनी है। सेकंड एप्लीकेशन जो हमें इंस्टॉल करनी होगी वो हम अपने ब्लॉग पोस्ट लिखने के लिए या ड्राफ्ट करने के लिए हम अपने एक एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे। तो उसके लिए आप mobile phone में पहले से अवेलेबल टेक्स्ट एडिटर का भी यूज़ कर सकते हैं, गूगल डॉक्स का भी यूज़ कर सकते हैं अपने आर्टिकल्स को लिखने के लिए, अपने ब्लॉग पोस्ट को लिखने के लिए। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ग्रामरली के एप्लीकेशन को यूज़ करें। ग्रामरली मैं आपको इसलिए रिकमेंड कर रहा हूं क्योंकि ग्रामरली के माध्यम से आप अपने आर्टिकल्स को और भी स्मूथ बना सकते हैं। इसमें आपको ऑटोमेटिक ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को करेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है, साथ ही आप अपने वर्ड को चेंज भी कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे टूल्स मिल जाते हैं जिनका आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। तीसरी जो एप्लीकेशन हमें यूज़ करनी है अपने ब्लॉग पोस्ट को मैनेज करने के लिए, वो आप पिक्सल लैब या कैनवा को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसके माध्यम से हम अपने ब्लॉग पोस्ट के फीचर इमेजेस को क्रिएट कर सकते हैं और वहां से हम आसानी से अपने फीचर इमेजेस के अंदर टेक्स्ट लगा सकते हैं या और भी उसमें आइकॉन्स वगैरह लगा सकते हैं। ये दोनों ही एप्लीकेशन आपको फ्री में बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड करती हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं और ईजिली आप अपने फीचर इमेजेस को क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद चौथा जो एप्लीकेशन हमें इंस्टॉल करनी है अपने Mobile phone में अपने ब्लॉग को मैनेज करने के लिए, वो हम अपने ब्लॉग पोस्ट को सोशल मीडिया पे कब शेयर करना चाहते हैं, किस तरीके से शेयर करना चाहते हैं, कौन-कौन से सोशल मीडिया पे हम एक साथ में अपने ब्लॉग पोस्ट को शेयर करना चाहते हैं, तो इन सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए हम बफर सोशल मीडिया टूल का यूज़ करेंगे। तो आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके माध्यम से आप एक साथ कई सोशल मीडिया पे अपने ब्लॉग पोस्ट को शेयर कर सकते हैं, उसको शेड्यूल कर सकते हैं, उसमें और भी इमेजेस को ऐड कर सकते हैं, लिंक ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप इस ऐप के माध्यम से कर सकते हैं। इसके बाद पांचवा जो एप्लीकेशन हमें इंस्टॉल करनी है वो गूगल एनालिटिक्स हमें इंस्टॉल करनी है। गूगल एनालिटिक्स के माध्यम से आप अपने Website के परफॉर्मेंस को देख सकते हैं। रियल टाइम में आपके Website के ऊपर, आपके ब्लॉग के ऊपर कितने विजिटर हैं, कौन से पेज के ऊपर ज़्यादा विजिट आ रही है। आप कंप्लीट अपने ऑडियंस के एक्विजिशन और रिपीट को इस ऐप के माध्यम से देख सकते हैं और इसको एनालाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों यही पांचों एप्लीकेशन का यूज़ करके आप अपने ब्लॉग को शुरू भी कर सकते हैं Mobile phone से और मैनेज भी कर सकते हैं। इसके अलावा मोनेटाइजेशन के लिए आपको एडसेंस यूज़ करनी होगी, तो एडसेंस का कोई एप्लीकेशन अभी अवेलेबल नहीं है, तो उसके लिए आपको मैनुअली ब्राउज़र में ही लॉगिन करना होगा और वहां से आपको एडसेंस मैनेज करना होगा। तो video आपको कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। video अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई टॉपिक के साथ। जय हिंद।